हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं डिस्कस करूंगा आज का स्टॉक मार्केट कैसा था और कैसा रहा। तो आज का स्टॉक मार्केट काफ़ी अच्छा गया ट्रेडर्स के लिए, मैक्सिमम ने प्रॉफिट भी कमाया और लॉस भी हुआ। तो आजकल मतलब स्पेशली इस मंथ के एंड में bank bank can be best option for you to invest. इस हफ्ते आप बैंक पे ट्राई कर सकते हो और जो स्मॉल स्मॉल स्टॉक्स आते हैं अंडर टेन रुपीज़, वो जैसे आपकी सर्च कर सकते हो। स्टॉक्स अंडर हंड्रेड, जैसे इसमें कि आप देख सकते हो, आप इसमें से कोई भी छोटा स्टॉक जो कि काफ़ी स्टेबल हो उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो कि आपको फ्यूचर में काफ़ी प्रॉफिट और रिटर्न दे। तो मैं रिकमेंड करूँगा आपको ट्राई करो, जब आप स्टॉक्स लेते हो तो हंड्रेड या टू हंड्रेड रुपीज़ से कम वाला स्टॉक्स लो और जिसकी रेट, जो रनिंग रेट, जो कि जो प्रॉफिट रेट है जल्दी बढ़ रहा हो वो वाला स्टॉक्स लो। जो पाँच सौ छः सौ वाले हैं, अडानी तो भूल जाओ दूर दूर तक, अडानी तो आउट ऑफ कंट्रोल है वो स्टॉक का, तो उसको कुछ अता पता ही नहीं है और वो स्टॉक अब स्टेबल नहीं है। वो स्टॉक स्टेबल अब उसका कोई गारंटी भी नहीं कि स्टेबल होगा या नहीं होगा। तो आजकल टाटा अच्छा चला हुआ है, टाटा ले लो। और जिसको जिसको मतलब स्टेबल मतलब थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट चाहिए, लॉन्ग टर्म करना है तो आईटीसी ले सकते हो। आईटीसी दो तीन साल में छः सात सौ तो पहुंच जाएगा, अभी चार सौ के आसपास होगा, तो फिर आईटीसी अच्छा है। और बाकी बैंक्स अच्छे चले आजकल, इस वीक बैंक अच्छे चले गए और आईटीसी वगैरह, टाटा के और जोमेटो भी अनस्टेबल बट आजकल अच्छा चल रहा है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है जोमेटो का। अडानी देख लो फिर से माइनस में, एक दिन बढ़ता है, एक दूसरे दिन उसके डबल घट जाता है। और टीसीएस तो गॉड है, बट टीसीएस भी आजकल मतलब एक साल से कुछ खास नहीं चला हुआ। टाटा मोटर्स और टाटा स्टील में कुछ है, बाकी तो बाकी तो निफ्टी फिफ्टी वन ट्वेंटी सिक्स का है। बैंक निफ्टी देखो फोर एट्टी का है और निफ्टी फिफ्टी में कितना डिफरेंस है, बैंक निफ्टी कितना अच्छा चला हुआ है। ICICI bank, HDFC bank में भी कर सकते हो आप, मतलब अगर तेईस का है तो फिर इस हफ्ते गिरावट तो नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसके काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं। और बाई रेट देख लो, बाई रेट एटी नाइन परसेंट है, तो आप ये बाई कर सकते हो। इसका जब एटीन हंड्रेड क्रॉस हो जाएगा, एटीन हंड्रेड पहुँच जाएगा तो सेल कर लेना, क्योंकि बैंक्स भी अब अगले महीने की स्टार्टिंग में थोड़ा इसका डाउनफॉल हो जाएगा, हल्का सा आएगा, क्योंकि इस महीने की स्टार्टिंग में आता ही है, क्योंकि सैलरीज अरे परे ट्रांसफ़र होती है मैक्सिमम जॉब वालों को, मतलब सबको ही होती है। तो फिर आप बैंक्स ट्राई कर सकते हो अभी, मतलब ये सब तीन चार दिन के लिए इस महीने के लिए। और बाकी आई सी आई सी अच्छा चला हुआ है। तो thank you. अगर कोई भी अपडेट चाहिए होगी स्टॉक मार्केट के लिए तो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन बेल आइकन को ऑल पे रख लो ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए। सो थैंक यू जो भी नए हैं सब्सक्राइब कर दो और 500 सब्सक्राइबर पे गिव अवे होने वाला है। तो दे आ रहा है ना तो जल्दी से 500 सब्सक्राइबर कर दो। सो बाय बाय।